दोस्तों, साल 2020 में क्रिकेट की दुनिया के सबसे बड़े टूर्नामेंट आईपीएल के 13वें सीजन का कोरोना के खतरे के बीच आखिरकार अब आयोजन होने जा रहा है। यूएई में 19 सितंबर से 10 नवंबर के बीच आईपीएल का आयोजन किया जाएगा। लीग का कार्यक्रम भी जारी कर दिया गया है। उद्घाटन मुकाबला आईपीएल की दो सबसे सफल टीम रोहित शर्मा की अगुवाई वाली मुंबई इंडियंस और एमएस धोनी की चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जाएगा। आईपीएल 13 का आयोजन मार्च में होना था, मगर कोरोना वायरस के कारण इसे अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया था। मगर पहले एशिया कप और फिर T20 world cup अगले साल तक के लिए टलने के कारण बीसीसीआई को इसके आयोजन के लिए विंडो मिल गई और बीसीसीआई ने भी इस मौके का पूरा फायदा उठाते हुए यूएई में इसका आयोजन करने का फैसला लिया। इस बार लीग का पूरा सीजन 53 दिन चलेगा, जिसमें कुल 10 डबल हेडर्स खेले जाएंगे। दुनिया की सबसे बड़ी T20 cricket league में से एक आईपीएल का आयोजन यूएई की 3 जगह अबू धाबी, दुबई और शारजाह में होगा। भारतीय समय अनुसार मुकाबले दोपहर 3:30 बजे शुरू होंगे और शाम के मुकाबले 7:30 बजे शुरू होंगे। शाम के मुकाबलों को आधा घंटे पहले कर दिया गया है। दुबई में 24 मैच, अबू धाबी में 20 और शारजाह में 12 मैच खेले जाएंगे। प्लेऑफ और फाइनल के वेन्यू की घोषणा बाद में की जाएगी। चलिए अब जान लेते हैं आईपीएल 2020 का पूरा टीम टेबल। लीग का पहला मैच 19 सितंबर को अबू धाबी में मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जाएगा। दूसरा मुकाबला 20 सितंबर को दुबई में दिल्ली कैपिटल्स और किंग्स 11 पंजाब के बीच खेला जाएगा। तीसरा मुकाबला 21 सितंबर को दुबई में सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच खेला जाएगा। चौथा मुकाबला 22 सितंबर को शारजाह में राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जाएगा। पांचवा मुकाबला 23 सितंबर को अबू धाबी में कोलकाता नाइट राइडर्स और मुंबई इंडियंस के बीच खेला जाएगा। छठवां मुकाबला 24 सितंबर को दुबई में किंग्स 11 पंजाब और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच खेला जाएगा। सातवां मुकाबला 25 सितंबर को दुबई में चेन्नई सुपर किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा। आठवां मुकाबला 26 सितंबर को अबू धाबी में कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच होगा। नवा मुकाबला 27 सितंबर को शारजाह में राजस्थान रॉयल्स और किंग्स 11 पंजाब के बीच होगा, जबकि 10वां मुकाबला दुबई में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और मुंबई इंडियंस के बीच खेला जाएगा। इसके अलावा 11वां मुकाबला अबू धाबी में दिल्ली कैपिटल्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच होगा। 12वां मुकाबला 30 सितंबर को दुबई में राजस्थान रॉयल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच होगा। 13वां मुकाबला 1 अक्टूबर को अबू धाबी में किंग्स 11 पंजाब और मुंबई इंडियंस के बीच होगा। 14वां मुकाबला 2 अक्टूबर को दुबई में चेन्नई सुपर किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेला जाएगा। 15वां मुकाबला 3 अक्टूबर को अबू धाबी में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाएगा।
16वां मुकाबला 3 अक्टूबर को शारजाह में दिल्ली कैपिटल्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच खेला जाएगा। 17वां मुकाबला 4 अक्टूबर को शारजाह में मुंबई इंडियंस और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच होगा। 18वां मुकाबला 4 अक्टूबर को दुबई में किंग्स 11 पंजाब और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच होगा। 19वां मुकाबला 5 अक्टूबर को दुबई में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा। 20वां मुकाबला 6 अक्टूबर को अबू धाबी में मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच होगा। 21वां मुकाबला 7 अक्टूबर को अबू धाबी में कोलकाता नाइट राइडर्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच होगा। 22वां मुकाबला 8 अक्टूबर को दुबई में सनराइजर्स हैदराबाद और किंग्स 11 पंजाब के बीच खेला जाएगा। 23वां मुकाबला 9 अक्टूबर को शारजाह में राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच होगा। 24वां मुकाबला 10 अक्टूबर को अबू धाबी में किंग्स 11 पंजाब और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच होगा। 25वां मुकाबला 10 अक्टूबर को दुबई में चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच होगा। 26वां मुकाबला 11 अक्टूबर को दुबई में सनराइजर्स हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाएगा। 27वां मुकाबला 11 अक्टूबर को अबू धाबी में मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच होगा। 28वां मुकाबला 12 अक्टूबर को शारजाह में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच होगा। 29वां मुकाबला 13 अक्टूबर को दुबई में सनराइजर्स हैदराबाद और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच होगा। 30वां मुकाबला 14 अक्टूबर को दुबई में दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाएगा। 31वां मुकाबला 15 अक्टूबर को शारजाह में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और किंग्स 11 पंजाब के बीच होगा। 32वां मुकाबला 16 अक्टूबर को अबू धाबी में मुंबई इंडियंस और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच खेला जाएगा। 33वां मुकाबला 17 अक्टूबर को दुबई में राजस्थान रॉयल्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच खेला जाएगा। 34वां मुकाबला 17 अक्टूबर को शारजाह में दिल्ली कैपिटल्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच होगा। 35वां मुकाबला 18 अक्टूबर को अबू धाबी में सनराइजर्स हैदराबाद और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच होगा। 36वां मुकाबला 18 अक्टूबर को दुबई में मुंबई इंडियंस और किंग्स 11 पंजाब के बीच होगा। 37वां मुकाबला 19 अक्टूबर को अबू धाबी में चेन्नई सुपर किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच होगा। 38वां मुकाबला 20 अक्टूबर को दुबई में किंग्स 11 पंजाब और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा। 39वां मुकाबला 21 अक्टूबर को अबू धाबी में कोलकाता नाइट राइडर्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच खेला जाएगा। 40वां मुकाबला 22 अक्टूबर को दुबई में राजस्थान रॉयल्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेला जाएगा। 41वां मुकाबला 23 अक्टूबर को शारजाह में चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच होगा। 42वां मुकाबला 24 अक्टूबर को अबू धाबी में कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच होगा। 43वां मुकाबला 24 अक्टूबर को दुबई में किंग्स 11 पंजाब और सनराइजर्स के बीच खेला जाएगा। 44वां मुकाबला 25 अक्टूबर को दुबई में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच होगा। 45वां मुकाबला 25 अक्टूबर को अबू धाबी में राजस्थान रॉयल्स और मुंबई इंडियंस के बीच खेला जाएगा। 46वां मुकाबला 26 अक्टूबर को शारजाह में कोलकाता नाइट राइडर्स और किंग्स 11 पंजाब के बीच होगा। 47वां मुकाबला 27 अक्टूबर को दुबई में सनराइजर्स हैदराबाद और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा।
48वां मुकाबला 28 अक्टूबर को अबू धाबी में मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच खेला जाएगा। 49वां मुकाबला 29 अक्टूबर को दुबई में चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच होगा। 50वां मुकाबला 30 अक्टूबर को अबू धाबी में किंग्स 11 पंजाब और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाएगा। 51वां मुकाबला 31 अक्टूबर को दुबई में दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस के बीच होगा। 52वां मुकाबला 31 अक्टूबर को शारजाह में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच खेला जाएगा। 53वां मैच 1 नवंबर को अबू धाबी में चेन्नई सुपर किंग्स और किंग्स 11 पंजाब के बीच होगा। 54वां मुकाबला 1 नवंबर को दुबई में कोलकाता नाइट राइडर्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाएगा। 55वां मुकाबला दुबई में कोलकाता नाइट राइडर्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाएगा, जबकि 56वां मुकाबला 3 नवंबर को शारजाह में सनराइजर्स हैदराबाद और मुंबई इंडियंस के बीच खेला जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ ही चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।